दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि हम हमारे टैली सॉफ्टवेयर के ओल्ड वर्जन यानी कि Tally.ERP9 software के डाटा को टैली सॉफ्टवेयर के लेटेस्ट वर्जन यानी कि tally prime सॉफ्टवेयर में अगर हमें रन कराना पड़े तो हम किस तरीके से रन करा सकते हैं, या फिर अगर हमें tally prime सॉफ्टवेयर के डाटा को हमारे प्रीवियस वर्जन यानी कि Tally.ERP9 software में अगर रन कराना पड़े तो हम किस तरीके से कर सकते हैं। तो ये सारी बातें आज आपको इस वीडियो में प्रैक्टिकली देखने को मिलने वाली है, तो वीडियो को आप पूरा कंप्लीट जरूर देखना। अगर आप एक टैली सॉफ्टवेयर के नए ऑपरेटर हो तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। वीडियो अगर आपको पसंद आए, नॉलेजेबल लगे तो ज़रूर लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी आने वाली हर नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहन सुथार और स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों हमने दोनों टैली सॉफ्टवेयर को ओपन किया हुआ है। तो अभी यहाँ पे आप देख रहे हो हमारे सामने प्रेजेंट टाइम में ये tally prime सॉफ्टवेयर ओपन है, जिसको आप कलर कॉम्बिनेशन से भी आप पहचान सकते हो। और ये है Tally.ERP9 का जो हमारा प्रीवियस वर्जन था टैली सॉफ्टवेयर का। और दोनों सॉफ्टवेयर में आप देख रहे हो जो कंपनी आपको इस Tally.ERP9 software की लिस्ट ऑफ कंपनी में जो कंपनी आपको शो हो रही है वो सेम कंपनी हमें आपको इस सॉफ्टवेयर में यानी कि tally prime सॉफ्टवेयर में आपको लिस्ट ऑफ कंपनी में शो होगी, क्योंकि दोनों का जो डेटा पाथ है, लोकेशन है जो डेटा की, वो बिल्कुल सेम है। तो ये दोनों जो सॉफ्टवेयर हैं, लेटेस्ट वर्जन और ओल्ड वर्जन, ये दोनों सेम लोकेशन से ही डेटा को पिक कर रहे हैं। तो अब अगर हमें कोई भी, अब जैसे अब सबसे पहले तो आपको ये पता लगाना, पता होना चाहिए भी आपके सामने जो लिस्ट ऑफ कंपनी है tally prime सॉफ्टवेयर में, वो tally prime सॉफ्टवेयर का डाटा का ही है या ये फिर ओल्ड वर्जन यानी कि Tally.ERP9 का डाटा पहले चल चुका है। तो अगर आप देख रहे हो ये आपके सामने कंपनी के कोड के आगे और जो आपका फाइनेंशियल ईयर है इसके बीच में कुछ भी आपको दिखाई नहीं दे रहा। तो इसका मतलब ये जो सभी की सभी कंपनी अभी टैली tally prime सॉफ्टवेयर पे रन कर रही है। अगर हमें इन कंपनी को अगर Tally.ERP9 software में अगर हम रन करेंगे, मान लीजिए कोई भी कंपनी है, जैसा कि हमारे पास ये कंपनी है एम एस एंटरप्राइजेस और इसका कोड है 10006, और ये कंपनी आपको यहाँ पर भी दिखाई देगी एम एस एंटरप्राइजेस और इसका कोड 10006। अगर हम इस कंपनी को Tally.ERP9 software में अगर ओपन करना चाहें तो आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा unable to open this company Messrs Enterprises in the release of Tally.ERP9, want to you fixing the using step provide in Tally help. अगर आप इसको यस करोगे तो आपके सामने ये एरर आएगी।
और इस एरर में सब we connect to the internet view online help, यानी कि ये आप कुछ भी कर लो, चाहे आपके सिस्टम पे नेट इंटरनेट चल रहा है चाहे नहीं चल रहा, ये आपका Tally.ERP9 software में ओपन अभी नहीं होगा। तो इसी तरीके से ये मैसेज घूमते रहेंगे आपके पास में। अगर इसको हम tally prime सॉफ्टवेयर में ओपन करेंगे तो ये इजीली ओपन हो जाएगी, क्योंकि ये tally prime सॉफ्टवेयर में ही क्रिएट हुई है और यहाँ पे अभी इसका डाटा रन हो रहा है। तो वापस हम बैक चलते हैं, सेलेक्ट पे आ जाएंगे। अगर हमें इसी कंपनी को Tally.ERP9 में अगर ओपन करना पड़े तो सबसे पहले आपको इस ऑप्शन पे आना होगा कंपनी इन्फो पर। उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, कंट्रोल प्लस एल्ट प्लस आर, यानी कि तीन की आपको एक साथ प्रेस करनी है, कंट्रोल प्लस एल्ट प्लस आर। तो जैसे हम करेंगे तो हमारे सामने एक ऑप्शन आ जाएगा रीराइट का। तो आपको रीराइट कंपनी करनी पड़ेगी जो कंपनी आप Tally.ERP9 software में रन कराना चाहते हो। तो जैसे कि हम एम एस एंटरप्राइजेज को रन करा रहे हैं, इंटर प्रेस करेंगे तो हमारे से ऑप्शन पूछेगा रीराइट, इसको करेंगे यस। और उसके बाद ऑप्शन आएगा हमारे पास बैकअप बिफोर रीराइटिंग। अगर आप बैकअप लेना चाहते हो तो ले सकते हो, अदरवाइज आप इसको नो कर सकते हो। तो अब अगर हम इस कंपनी को ओपन करेंगे तो ये कंपनी ईजिली हमारे Tally.ERP9 software में ओपन हो जाएगी। तो अगर अब हम वापस जाएंगे tally prime सॉफ्टवेयर पे और वापस हम बैक आके वापस आएंगे तो अब आपको ये कुछ इस तरीके का एरर आ सकता है और एरर आके आपका सॉफ्टवेयर है जो बंद हो जाएगा। तो वापस आपका रिस्टार्ट होएगा। अब रिस्टार्ट हो भी सकता है, कई सिस्टम पे ये रिस्टार्ट नहीं होता, लेकिन जब भी ये ओपन होएगा तो अब आप देख रहे हो इस कंपनी के आगे ये ऑप्शन आ गया माइग्रेशन रिक्वायर्ड, यानी कि अब ये इस ये जो कंपनी है, ये जो कोड है, ये अब आपका tally prime सॉफ्टवेयर का डाटा नहीं रहा, इसको आपने किसी अदर वर्जन के अंदर इसको यूज आप कर चुकी हो। तो ये आपके सामने ऑप्शन दिखाई देगा, क्योंकि अभी प्रेजेंट टाइम में हमने इस कंपनी को Tally.ERP9 software में ओपन कर लिया, जो कि इसका प्रीवियस वर्जन है। तो अगर हमें वापस इसी को अगर हम यहाँ से इसको बंद क्लोज अगर हम करते हैं, एल्ट एफ वन करके वापस हम लिस्ट ऑफ कंपनी पे आ जाते हैं और उसके बाद में जब सेम कंपनी को हम एम एस इंटरप्राइजेज को tally prime सॉफ्टवेयर में अगर ओपन करेंगे तो हमारे से कुछ ये माइग्रेट के लिए ऑप्शन पूछेगा भी माइग्रेट कंपनी एम एस एंटरप्राइजेज, तो ये कुछ ऑप्शन आएगा भी आप इसको माइग्रेट करना चाहते हो और माइग्रेट करने से पहले आप इस कंपनी का बैकअप आपको लेना है या नहीं लेना। तो अगर आपको बैकअप नहीं लेना है तो आपको कॉन्फ़िगरेशन पे आके और इस ऑप्शन पर आपको इंटर प्रेस करना है, तो ये ऑटोमेटिक नो हो जाएगा। तो उसके बाद में वापस हम इस विंडो पर आ जाएंगे और अब आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा माइग्रेट पर। तो जैसे माइग्रेट पे क्लिक करेंगे तो ये कंपनी माइग्रेट हो जाएगी और आपके tally prime सॉफ्टवेयर में ये डाटा रन वापस स्टार्ट हो जाएगा। अगर हम वापस जाएं सेलेक्ट कंपनी में तो जो रिक्वायर्ड माइग्रेट ऑप्शन जो आपको आ रहा था यहाँ पे, अब वो यहाँ से हट जाएगा। अब अगर इसी कंपनी को वापस हम Tally.ERP9 में ओपन करेंगे तो सेम वही ऑप्शन आपके पास अनेबल वाला वापस शो करेगा। तो अब वापस इसी कंपनी को ओपन करने के लिए सेम वही ऑप्शन आपके लिए कंट्रोल प्लस एल और प्लस आर. तो उसके बाद में जो भी कंपनी आपको ओपन करनी है, जैसे कि आपको ये ओपन करनी है तो इसको रीराइट करेंगे यस और बैकअप को कर देंगे नो। तो अब आपके सामने ये कंपनी अब Tally.ERP में रन करेगी और वहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा। अगर वापस हम जाएंगे सेलेक्ट के ऊपर, कंपनी में जाएंगे और सेलेक्ट पे जाएंगे तो अब इस कंपनी के सामने आप देख रहे हो ये माइग्रेशन रिक्वायर्ड का ऑप्शन आ गया। तो हम इस तरीके से इसको भी हम यहाँ पे माइग्रेट कर देंगे। तो अब इसके बाद माइग्रेट, अगर आपको इसका बैकअप लेना है तो यस कर सकते हैं, अदरवाइज आप इसको नो करोगे और वापस हम इसको माइग्रेट करेंगे। तो अब आपकी जो कंपनी है ये श्री ट्रेडर्स की, ये प्रेजेंट टाइम में अभी ये श्री Tally.ERP9 पे भी रन कर रही है और tally prime सॉफ्टवेयर में भी आपका डाटा है जो ओपन हो रहा है। लेकिन आपको ये विशेष ध्यान रखना है, दोनों कंपनी एक साथ आपको दोनों वर्जन में ओपन नहीं करनी है अगर आपका सेम डेटा लोकेशन आ रहा है तो, क्योंकि अदरवाइज आपके डेटा का लॉस हो सकता है। और अगर आप माइग्रेट कर रहे हो टैली डाटा को लेटेस्ट वर्जन से प्रीवियस वर्जन में, या फिर प्रीवियस वर्जन का वाला डाटा आपको लेटेस्ट नए वर्जन में अगर आप कन्वर्ट कर रहे हो तो आपको सबसे पहले बैकअप जरूर ले लेना है दोनों सॉफ्टवेयर में। तो दोस्तों आई होप कि आज की वीडियो आपको नॉलेजेबल लगी है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक they के जरूर जाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।